Good morning everyone. Current affairs की सीरीज में 30 अगस्त पे हम पहुंच चुके हैं और I hope आपके जो एग्जाम चल रहे हैं, जो मॉक टेस्ट आप वीकली बेसिस पे दे रहे हैं, वो काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे। जो मॉक टेस्ट की सीरीज है वो आप ही के लिए फुल फ्लेज मॉक टेस्ट की सीरीज को स्टार्ट किया गया है, क्योंकि एग्जाम जो है वो काफ़ी पास आ रहा है, ताकि आप उन मॉक टेस्ट को वीकली बेसिस पे जो यूट्यूब को आपको सैटरडे संडे को सुबह 7 बजे मिलते हैं उसको अटेम्प्ट करके अपनी असेसमेंट के बारे में देख सके कि क्या तैयारी आपकी सही चल रही है करंट अफेयर्स को और स्टैटिक पोर्शन को लेकर। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, All India rank 577 from UPSC CSE 2014 batch. और यहाँ पर आपके जो भी डाउट्स होते हैं आप @prince_luthra पे मुझे भेज सकते हैं टेलीग्राम के ऊपर, and then I reply to you. आज के जो टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं उसमें हम डिस्कशन करेंगे बीपी दास कमेटी के बारे में, राइट टू प्राइवेसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, Hari Singh Nalwa को लेकर एक पर्सनालिटी रिलेटेड क्वेश्चन है, PMJDY के बारे में जानेंगे, Operation Devi Shakti BH-Series के बारे में डिस्कशन करेंगे। और यहाँ पे ये सभी जो क्वेश्चंस हम देखने वाले हैं ये आपके बाइलिंगुअल रहने वाले हैं। ओके, सो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस के जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर इन MCQ से फायदा उठा सकते हैं। Qsim के बारे में जानेंगे, Mission Karmyogi, G20 NCSR को लेकर डिस्कशन हमारा होने वाला है। चलिए यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि जन्माष्टमी की आपको बहुत बहुत बधाइयाँ, happy Janmashtami to each and everyone. और आप कृष्णा 50 कोड को यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये जो डिस्काउंट है, ये जो डिस्काउंट कूपन है बेसिकली वो आज के लिए आपके पास अवेलेबल है। तो आज आप रात को 12 बजे तक इस कूपन को यूज करके कृष्णा 50 को आप जो भी सीरीज यहाँ पर डे वाइज सीरीज हमारी है उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं 50% डिस्काउंट के ऊपर। लेकिन ये चीज़ ध्यान रखिएगा, this discount is applicable only for first 100 subscribers. ठीक है, तो जो पहले 100 लोग होंगे, 100 लोग होंगे जो ये कोड को यूज कर लेंगे, उन्हीं के लिए ही ये एप्लीकेबल रहेगा, चाहे वो 50 डेज की सीरीज पे आप अप्लाई करें जो कि स्टैटिक की पूरी तैयारी आपकी करा देती है, या 100 200 डेज या मिशन UPSC 2022 के अंदर आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। जल्दी से यहाँ पर मार्किंग स्कीम को देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप 8 से 10 MCQs ठीक कर पाते हैं तो टॉपर कैटेगरी, ये आपका टारगेट होना चाहिए। ग्रेजुअली आप यहाँ तक पहुंचे। 6 से 7 MCQs जो हमारा कट ऑफ एरिया है ये सीरियस एस्पिरेंट कहलाता है। 4 to 5 MCQs जो है वो डेंजर जोन होता है, because यहाँ पर आप बिल्कुल कट ऑफ के पास होते हैं। आपने देखा होगा काफी सारे स्टूडेंट्स अगर 98 की कट ऑफ है तो 96.5, 95, 97.5 यहाँ तक आकर रुक जाते हैं। ठीक है, तो वो काफी मतलब प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन होती है जब आपको पता है कि आधे मार्क्स से, एक मार्क्स से, 2 मार्क्स से आपका प्रीलिम्स रह गया। तो उसी चीज को ही इंप्रूव करने के लिए मैंने यहाँ पे इसको डेंजर जोन लिखा है, क्योंकि यहाँ पर जो इंडिविजुअल है, जो एस्पिरेंट है, वो टैलेंटेड तो है, उसे नॉलेज भी है, लेकिन एक क्वेश्चन की वजह से ही, आधे मार्क की वजह से ही उसका पेपर रह जाता है। खैर, टारगेट को सेट करें। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन के ऊपर जो कि बीपी दास कमेटी को लेकर है। पूछा गया बीपी दास कमेटी किससे एसोसिएट करती है। ये टाइम पीरियड मैंने आपका शुरू कर दिया है, सोचिएगा इसके बारे में क्या आंसर होगा। 10 सेकंड का टाइम आपके पास है, फिर हम डिस्कस करेंगे कि क्या ये हाइड्रो पावर को लेकर है, सोलर, न्यूक्लियर या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर। एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने एक एफिडेविट प्लेस किया इन सुप्रीम कोर्ट, अभी इस महीने की शुरुआत में ही किया था, और कहा कि 7 हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट जो थे उनको यहां पर परमिट किया जाए, ठीक है, which is reportedly in advance stages of construction. आप जानते हैं ये जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स जो थे ये एसोसिएट करते हैं उत्तराखंड से, और उत्तराखंड में हमने ये भी देखा है कि केदारनाथ के फ्लड्स जो थे वो सिचुएशन 2013 में आई, ठीक है, जिसके अंदर 5000 से ज्यादा लोगों की जान चली गई, और उसके बाद से ही सुप्रीम कोर्ट ने जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स का डेवलपमेंट था वो उत्तराखंड के अंदर रोक दिया था, ठीक है। और time to time various committees भी बनी उसके ऊपर कि जो ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स यहाँ पर बन चुके हैं या बनने वाले हैं उनके डिजाइन को लेकर बताइए कि क्या फ्यूचर में तो इस तरीके का डिजास्टर नहीं आ सकता। तो Supreme Court directed a new committee to set up to examine their case. और यहाँ पर एक विनोद तारे कमेटी जो थी Indian Institute of Technology Kanpur से आते हैं, यहाँ से बनाई गई थी ताकि आप देखें कि एनवायरमेंट इंपैक्ट क्या होता है, क्योंकि बहुत बार हम देखते हैं कि एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट किया तो जाता है लेकिन वो भी अपने आप में काफी सब्जेक्टिव होता है। बीपी दास कमेटी जो थी वो भी हाइड्रो पावर को लेकर बनाई गई थी। आंसर हो जाएगा ए। तो ध्यान रखें विनोद तारे कमेटी हो, बीपी दास कमेटी हो, they are associated with hydro electric projects, hydro power के साथ वो रिलेट करती है। चलिए चलते हैं यहां से हाइड्रो पावर से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि Right to Privacy को लेकर है। ये क्वेश्चन आने के काफी सारे चांसेस है क्योंकि ये पहले भी आज से 2-2.5 महीने पहले भी न्यूज में था, तब भी हमने इसको कवर किया था, लेकिन तब एक डिफरेंट तरीके से किया था। यहां पर पूछा है कि Right to Privacy के अंदर क्या आता है, right to be remembered, right to be left alone, right to be forgotten. यहां पर आपको बेस्ट आंसर को चूज करना है। 10 सेकंड्स आपके पास हैं, जल्दी से मुझे बताएं क्या आंसर होगा, क्योंकि दिल्ली हाई कोर्ट ने एक अपहेल्ड किया है view that right to privacy जो है उसके अंदर right to be forgotten and right to be left alone जो है ये भी आना चाहिए। एक्चुअली काफी सारे लोग ऐसे हैं, आप जानते हैं कि पहले तो लोग आज से 10-15 साल पहले की बात करें या शायद उससे भी पहले की, लोग अपनी फोटोज जो थी वो ऑनलाइन डालते हुए भी डरते थे। They would not even share their photos जब तक ऑनलाइन का जमाना नहीं भी था। आपको याद होगा 15-20 साल पहले सबसे पहले फेसबुक से भी पहले ऑर्कुट आया था। Orkut was the product of Google. तो उससे पहले लोग अपनी फोटोज को शेयर करना पसंद नहीं करते थे, लेकिन फिर एक इस तरीके से रिवर्सल देखा गया जब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आए कि now people want to share their pictures. अभी वो अपनी पिक्चर्स को शेयर करना चाहते हैं और पिछले 10, 15, 20 सालों से हमने ये ट्रेंड देखा रिवर्स होते हुए। अभी दोबारा से जो एक ट्रेंड है दूसरी वापस पुरानी डायरेक्शन में जा रहा है, जहां पर लोग अगेन ये चाहते हैं कि अगर उनकी कोई फोटो ऑनलाइन है, उनके लिए कोई या उनसे रिलेटेड कोई आर्टिकल लिखा गया ऑनलाइन, तो अगर वो चाहते हैं कि वो आर्टिकल ऑनलाइन अवेलेबल ना हो, वो चाहते हैं कि वो उनकी फोटो ऑनलाइन अवेलेबल ना हो, तो उसे ऑनलाइन हटा दिया जाए, ठीक है। तो it means right to be left alone कि किसी व्यक्ति को अकेला छोड़ दिया जाए, या फिर राइट टू बी फॉरगॉटन किसी व्यक्ति को भूल भूल जाया जाए। तो ये जो चीजें हैं ये भी आपके राइट टू प्राइवेसी के अंदर आते हैं एंड राइटली सो। तो आप देखेंगे आने वाले कुछ सालों में ये ट्रेंड जो है वो भी आपको दिखाई देगा। There will be people who will still be sharing their photos and videos, but there will be people जो कभी भी नहीं चाहेंगे कि उनकी फोटोज या उनके रिलेटेड आर्टिकल्स जो है वो ऑनलाइन अवेलेबल हो, और ये राइट टू प्राइवेसी के अंडर ही आता है। आंसर क्या हो जाएगा? सी। एक्चुअली MTV के रोडीज के एक विनर थे जिन्होंने अभी इसके बारे में कुछ टाइम पहले बात करी थी कि उनसे रिलेटेड जो आर्टिकल्स और जो फोटोज थे वो ऑनलाइन हटा दिए जाएं। खैर वो चीज़ जो है हमारे लिए न्यूज़ के तौर पे तो ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारे एग्जाम के लिए है वो है राइट टू प्राइवेसी को लेकर। ठीक है, चलिए सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलते हैं यहाँ से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एक पर्सनैलिटी को लेकर, Hari Singh Nalwa. Hari Singh Nalwa जी के बारे में पूछा गया, बताएं कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। दो स्टेटमेंट यहाँ पे दे रखी है। He was commander of Maharaja Ranjit Singh, Maharaja Ranjit Singh के वो कमांडर थे, हो सकता है। He was the governor of Kashmir, वो कश्मीर के गवर्नर भी रह चुके हैं। 10 सेकंड्स जो है मैं आपके शुरू कर देता हूं। Hari Singh Nalwa एक लेजेंडरी सिख कमांडर तो थे, बट क्या वो महाराजा रंजीत सिंह के कमांडर थे या नहीं थे वो आपको बताना है। और यहां पर ये चीज ध्यान रखिएगा, उन्होंने जितने भी अफगानिस्तान से आने वाले टर्बुलेंट फोर्सेज होती थी, जितने भी अटैक होते थे, उनको अच्छे से कंट्रोल करके रखा हुआ था, क्योंकि आप जानते हैं कि यहां पर आपका पंजाब था, सतलुज से वेस्ट साइड पे महाराजा रंजीत सिंह रूल किया करते थे, ईस्ट साइड पे ब्रिटिश ने उनके साथ एक ट्रीटी करी हुई थी, एक संधि करी हुई थी कि ईस्टर्न डायरेक्शन, जो सतलुज के ईस्ट की डायरेक्शन है, वहां पर जितना एरिया है you will not intervene there and we will not intervene in your area. तो सतलुज के वेस्ट का जो जगह है वहां पर हम लोग इंटरफेयर नहीं करेंगे, ईस्ट में आप इंटरफेयर मत करिएगा। और यहां पर अगर आप देखेंगे ये जो सतलुज के वेस्ट की जगह है, यहाँ पे आपका पाकिस्तान भी आता था और आगे जाके अफगानिस्तान भी आता था। तो पंजाब जो कि काफी बड़ी और काफी स्ट्रॉन्ग पावर मानी जाती थी, क्योंकि महाराजा रंजीत सिंह की जो आर्मी थी उस टाइम पर सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी, अंग्रेजों के बाद सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी मानी जाती थी। उन्होंने अफगानिस्तान के भी जो टर्बुलेंट फोर्सेज है उनको यहाँ पर टेम करके रखा हुआ था, उनको यहाँ पर रेगुलेट करके रखा हुआ था। ठीक है, चलिए, तो yes he was the commander of Ranjit Singh ji, तो महाराजा रंजीत सिंह के वो कमांडर थे and he was the governor of Kashmir as well. Answer क्या हो जाएगा? C will be the correct answer. 1818 के अंदर सिख आर्मी जो थी नालवा जी के अंदर, उन्होंने एक बैटल ऑफ पेशावर जो थी वो यहां पर जीती थी और Nalwa took control over Jamrud. 1837 के अंदर जमरूद एक फोर्ट जो कि कहां पर लोकेट करता था, अफगानिस्तान के बिल्कुल एंट्री पे, खैबर पास से जब आप गुजरेंगे तो वहां पर एंट्री गेटवे आपका अफगानिस्तान का दिखेगा, वो फोर्ट जो था वो भी यहां पर इन्होंने टेक ओवर किया था। Answer will be C. चलिए यहां से आगे बढ़ते हुए चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं जो कि प्रधानमंत्री जनधन योजना को लेकर है। पूछा गया PMJDY को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है, कौन सा कथन आपका सही है। ये एक नेशनल मिशन है फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए, हो सकता है।
ये जो है PMJDY account ये इनऑपरेटिव मान लिए जाते हैं, मतलब कि ये बिल्कुल वेस्ट हो गए, बेकार हो गए अगर 3 साल तक इसमें कोई ट्रांजैक्शन नहीं होती, 3 साल तक ये काम नहीं करते हैं। जैसे आपने वैसे भी देखा होगा कि कुछ जगह पे आप अकाउंट ओपन करते हैं, वहां पर एक साल में तो आपको वो एक बार अकाउंट जो है उसमें कुछ ना कुछ एक्टिविटी करनी होती है, कुछ उस तरीके से। अब मोबाइल एप्लीकेशन जो है उसे भी लॉन्च किया गया है सिटीजन सेंट्रिक प्लेटफॉर्म के तौर पर, ताकि यहाँ पर जिन लोगों के PMJDY account है उनको हेल्प करी जा सके। टाइम पीरियड में शुरू कर देता हूँ प्रधानमंत्री जन धन योजना को लेकर। It's a national mission for financial inclusion और इसके 7 इयर्स जो है सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन के हो चुके हैं। मैंने बताया था आपको 2014 वो टाइम था when I was preparing for interview, और तभी जो हमारे प्रधानमंत्री थे उन्होंने 2014-15 में, ये जो आपके 2015 का टाइम था, 2014-15 का वो टाइम था जब यहाँ पर प्रधानमंत्री ने ये जो स्कीम थी उसको लॉन्च किया था फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए। तो यहाँ पर पहली जो स्टेटमेंट है वो ठीक हो जाती है और यहाँ पर एक ऐप को भी लॉन्च किया गया है which is again for the benefits and for the facilitation of the customers. Second statement की बात करते हैं तो यहाँ पर यस, अगर आप अकाउंट को यूज नहीं करते हैं, अकाउंट आइडियल पड़ा रहता है, कस्टमर जो है अपनी कोई भी ट्रांजैक्शन इसके अंदर नहीं करता है, तो ये जो अकाउंट है वो एक तरीके से इनऑपरेटिव हो जाते हैं और कह सकते हैं कि वो बंद भी किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, तो यहाँ पे जो टाइम पीरियड है वो 3 साल का नहीं है, वो 2 साल का है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है, answer will be B. PMJDY account is treated as inoperative if there are no customer induced transaction, अगर वो 2 साल तक कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं होती है तो। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 से आगे बढ़ते हुए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 के ऊपर, और यहाँ पे ऑपरेटिव प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट, क्योंकि देखिए ऑपरेटिव जो है वही फायदेमंद है, क्योंकि अगर हमने प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंदर मान लीजिए कि हमने 100 अकाउंट खोले, ठीक है, उस 100 में से 80 काम नहीं कर रहे हैं, तो देखा जाए इसका आउटपुट तो 20% रहा ना, क्योंकि 20% अकाउंट ऐसे हैं जो काम कर रहे हैं। तो इसी तरीके से कितने अकाउंट ऑपरेटिव हैं, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे 85.6% अकाउंट ऑपरेटिव है, मतलब 14.4% अकाउंट जो हमारे हैं वो ऑपरेटिव नहीं है, मतलब वो तो एक तरीके से खुले लेकिन लोगों ने इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन फिर भी 86% आप इसको मान सकते हैं, 86% is a big number. और आपको अगर 2020 को हटा दें तो ये जो आंकड़ा है बढ़ता हुआ ही आपको दिखाई देगा। ठीक है, it means the account the government is opening, they are working, people are using them. अगर हम बात करें 2017 में सिर्फ 76% थे, उससे 10 परसेंटेज पॉइंट का ज्यादा इजाफा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 15% के आसपास का इजाफा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। खैर चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि Operation Devi Shakti को लेकर है। पूछा गया है Operation Devi Shakti किससे रिलेट करता है, क्या यह अफगानिस्तान से रिलेट करता है, कोविड-19 से, लिबिया से या फिर नेपाल से? I am repeating this question, बताएं क्या होगा आंसर। इंडियन एयरफोर्स की जो फ्लाइट थी it carried 24 Indians, उस फ्लाइट के अंदर 24 इंडियंस थे और 11 नेपालीज थे। ठीक है, उनको काबुल से इवैक्यूएट कराया गया और वो दिल्ली में लेकर आई जा रही थी, क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर इवैक्यूएशन कराया जा रहा है। लेकिन ये चीज ध्यान रखिएगा, जब भी इंडिया इवैक्यूएशन करता है इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ इंडियंस का ही करेगा। पुराने भी ऐसे एग्जाम्पल्स आपको दिखाई देंगे जहां पर इंडियंस के अलावा आसपास की जो कंट्रीज हैं उनको भी हेल्प करी जाती है। इवन दो नेपाल हमें काउंटर करता है और नेपाल हमें दोस्त भी नहीं समझता है, फिर भी यहाँ पर उनकी हेल्प करी जा रही है because humanity जो है वो इन सब चीजों से ऊपर आती है। तो यहाँ पे Afghanistan is the correct answer, जिसके थ्रू हमारी इंडियन एयरफोर्स की जो फ्लाइट थी उसके अंदर इंडियंस और नेपाली सिटीजन जो है उनको यहाँ पर लेकर आया गया। Operation Devi Shakti एक ऑनगोइंग ऑपरेशन है इंडियन आर्म्ड फोर्स का, ताकि इंडियन सिटीजन्स को और फॉरेन नेशनल्स को अफगानिस्तान से बाहर निकाला जा सके सेफली एंड साउंडली। चलिए ए यहाँ पर आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is okay. Before that you can get a 50% discount. आज के लिए ही ये आपका कूपन कोड अवेलेबल रहेगा, कृष्णा 50 यूज करिएगा और सिर्फ 100 सब्सक्राइबर्स के लिए ही रहने वाला है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो जो भी 50 डेज, 100 डेज, 200 डेज की सीरीज है उस पर डायरेक्टली आप 50% डिस्काउंट ले सकते हैं। 50 डेज की जो सीरीज है it's a good series because यहाँ पे आपकी स्टैटिक की तैयारी काफी अच्छे से हो जाती है। तो ये उन लोगों को सब्सक्राइब करनी चाहिए जिनकी स्टैटिक की प्रिपरेशन जो है वो थोड़ी सी वीक है। आपको लगता है कि स्टैटिक की प्रिपरेशन उतनी अच्छी नहीं है और थोड़े से टाइम में अब 2021 का एग्जाम तो आ ही गया, आप मिनिमम पॉसिबल टाइम में यहाँ पे स्टैटिक की तैयारी को अच्छा करना चाहते हैं, then you can go for the 50 days revision series जो आपको exam.netmock.com पे मिल जाएगी। इसके अंदर आपकी history, polity, geography, environment, ecology, economy, ये सब चीज़ों को काफी बेहतर तरीके से कवर किया है और एग्जाम ओरिएंटेड तरीके से कवर किया है। क्योंकि देखिए किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर आप चाहें तो 100 लेसन भी बना सकते हैं, 200 लेसन भी बना सकते हैं। सो मेकिंग X या N number of lecture that is not a difficult task, लेकिन making the lectures which are relevant for the exam वो चीज जो है काफी इंपॉर्टेंट होती है। बताने को तो आपको किसी भी एक सब्जेक्ट को लेकर 10 बुक्स बताई जा सकती है, लेकिन क्या यहाँ पर कोई व्यक्ति आपको 100 पेजेस के नोट्स दे सकते हैं जिसमें से आपके काफी सारी चीजें कवर भी हो जाएं और वो एग्जाम में आ भी जाए। तो यहाँ पे उसी चीज को ध्यान में रख के 50 डेज की जो रिविजन सीरीज है उसे बनाया ताकि मिनिमम पॉसिबल टाइम में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज है वो आप कवर कर सकें और वैल्यू एडेड मटीरियल जो है वो आपको मिलेगा 100 डेज की सीरीज के अंदर। तो 50 डेज का जो मटेरियल है वो तो इसमें रहेगा ही, लेकिन वैल्यू एडेड मटेरियल भी इसमें रहता है। Then 200 days की जो सीरीज है तो एग्जॉस्टिव सीरीज है, इसमें तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं एनसीईआरटी से लेके आपके स्टैंडर्ड बुक्स को जिसको कवर किया गया है और डे वाइज तैयारी भी आप इसमें कर सकते हैं। और अगर आप नेक्स्ट ईयर के लिए जा रहे हैं then आप इन क्रैश कोर्स की जगह मिशन UPSC 2022 के लिए जा सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 6, जो कि BH series को लेकर पूछा गया। BH series को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। ठीक है, तो यहाँ पे which of the following is correct format, आपका फॉर्मेट बताना है BH series का। मैं आपका टाइम पीरियड शुरू कर देता हूं। In order to facilitate seamless transfer of vehicles, minister of road transport and highway ने क्या किया, एक नोटिफिकेशन जारी किया अभी 2-3 दिन पहले ही, और एक नया रजिस्ट्रेशन मार्क जो है व्हीकल्स के लिए वो लेकर आए हैं जिसको कि BH series कहा जा रहा है, और उसके अंदर एक फॉर्मेट दिया गया है। The vehicle registration facility under Bharat series, BH क्या है आपकी Bharat series, Bharat series will be available on voluntary basis to defence personnel, employee of central government, state Government, central state public sector undertaking, private sector companies, organisation which have their offices in 4 or more states या फिर यूटीज, ठीक है। और इसके अंदर कैसे इसको फॉलो किया जाएगा, सो यहाँ पर व्हीकल रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी है वो तो यहाँ पे मैंने आपको बता दी भारत सीरीज के अंदर कैसे लाई जाएगी, लेकिन यहाँ पे जो फॉर्मेट होगा वो किस तरीके का होगा बताइए। Time period is almost up. तो YYBH फिर 4 नंबर फिर XX। अब इनका मतलब क्या है वो भी जान लीजिए। देखिए आंसर तो बी लिख देते हैं, एक बार यहाँ पर देखिए। So this is the registration year. पहला जो होगा वो यहाँ IND तो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपका होलोग्राम हो गया, 21 तो आपका नंबर हो गया, ठीक है। BH stand for Bharat, जो आपका गाड़ी का नंबर है वो यहाँ आ जाएगा, and there will be 2 letters, जैसे कि अभी होता है ना AB होता है, ठीक है, CD होता है, इस तरीके से नंबर्स यहाँ पर एक्स्ट्रा दिए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि Qsim को लेकर है। Qsim किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मैं 10 सेकंड्स आपके शुरू कर देता हूं, सोचिए इसके बारे में। यूनियन मिनिस्टर एक पर्टिकुलर हैं जिनके द्वारा इसे लेकर आया गया है, सोचिए फिर डिस्कस करेंगे। चलिए, तो बेसिकली हमारी कंट्री क्या कर रही है, क्वांटम कंप्यूटिंग जो रिसर्च फ्रंटियर्स है उसके अंदर आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है, और यहाँ पर उसी के चलते Qsim जो है इसको लॉन्च किया गया है। This project is being executed, कौन कौन इसे एग्जीक्यूट कर रहे हैं देखिए, इसके अंदर IISc Indian Institute of Science जो बेंगलुरु का है वो इसमें शामिल है, IIT Roorkee इसमें शामिल है, इसके अलावा CDAC की फुल फॉर्म क्या है कमेंट सेक्शन बताइएगा, पहले काफी बार बता चुका हूं आपको। With the support of MeitY, Ministry of Electronics Information Technology, Ministry of Electronics Information Technology के द्वारा इसे लेकर आया गया है। आंसर क्या हो जाएगा, A will be the correct answer. Initiative क्या है, जो कॉमन चैलेंजेस हमारी कंट्री फेस करती है क्वांटम कंप्यूटिंग रिसर्च फ्रंटियर्स के अंदर, उसको सोल्व करने का काम इसके थ्रू किया जाएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं Qsim से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक को देख लेते हैं। Now the next question is about Mission Karmayogi. Mission Karmayogi किससे रिलेट करता है? चार ऑप्शन मैंने आपको दिए हैं। क्या ये सिविल सर्वेंट से रिलेट करता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से रिलेट करता है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर प्राइम मिनिस्टर से रिलेट करता है। यूनियन मिनिस्टर ऑफ पर्सनल ने इनॉग्रेट किया कर्मयोगी डिजिटल लर्निंग फैसिलिटी, क्योंकि कर्मयोगी तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ये जब लॉन्च किया गया था, अभी इससे related digital learning facility for civil servants को लेकर आया गया at the Institute of Secretariat Training and Management ISTM के अंदर, a premier central training institution जो कि DOPT के अंदर आता है, department of personnel and training के अंदर आता है ISTM, that is Institute of Secretariat Training and Management. Digital learning platform जो है ये क्या करेगा, that will extend, क्या एक्सटेंड करेगा, हेल्प को एक्सटेंड करेगा सिटीजन सेंट्रिक रिफॉर्म्स के लिए जो कि गवर्नमेंट के द्वारा मिशन कर्मयोगी के अंतर्गत चलाए जाते हैं। National programme for civil service capacity building, जिसको कि NPCSCB कहा जाता है, Mission Karmyogi ये अप्रूव किया गया था जब कोरोना चल रहा था, कोविड के लिए लॉकडाउन चल रहे थे 2 सितंबर 2020 को। एंड I remember 2020 सितंबर को ही हमने इसे डिस्कस किया था और इसका ऑब्जेक्टिव यही था कि सिविल सर्वेंट्स या सिविल सर्विसेज की कैपेसिटी को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, तो आप लोगों को कैसे और भी बेहतर तरीके से ट्रेनिंग देकर आपको कैसे और भी ज्यादा एबल बनाया जा सकता है सो that आप अपनी कैपेसिटी को यूज करके लोगों को ज्यादा से ज्यादा हेल्प प्रोवाइड कर सके। तो आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. चलिए ध्यान रखिएगा कर्मयोगी के बारे में भी, और यहाँ पे developing competencies to serve citizen, क्योंकि जब आप कॉम्पिटेंट होंगे, जब आपके अंदर कैपेसिटी होगी, तो ही आप यहाँ पर बेहतर तरीके से जनता को सर्व कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा गया G20 के अंदर ये जो ग्रुपिंग है कौन कौन सी कंट्रीज हैं, इसमें से इजी क्वेश्चन बनाया है, लेकिन हाँ यहाँ पर भी गलती हो सकती है, सोचिए इसके बारे में। Union minister of women and child development जो है श्रीमती स्मृति ईरानी, उन्होंने पहली G20 ministerial conference जो कि विमेन एम्पावरमेंट के ऊपर हुई थी अभी, उसको यहां पर क्या किया, एड्रेस किया, ठीक है। और यहां पर इसे एड्रेस करते हुए G20 का जिक्र हुआ और यहाँ पे G20 के अंदर जो कंट्रीज हैं उसमें अर्जेंटीना से लेके Australia, Canada, China, France, Germany आती हैं, Japan, Korea, Mexico, Indonesia, Saudi Arabia and South Africa जैसी कंट्रीज आती हैं, जिसमें यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपकी यूएस भी है, इटली भी है, ये चारों की चारों कंट्रीज इसके अंदर आती है। D will be the correct answer. Simple question है, पूछ लिया जाता है G4 में कौन सी कंट्रीज हैं, G7 में कौन सी कंट्रीज हैं, या G8 में कितनी कंट्रीज हुआ करती थी, क्योंकि G8 ही रशिया को निकालने के बाद G7 बना, G20 तक ये चीजें पूछी जा सकती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 9। उससे पहले वैसे ये भी मैंने आपको दिखा दिया, देख लीजिएगा G8, G7 और G20, ये इस तरीके के जो इन्फोग्राफिक होते हैं वो आपको काफी ज्यादा हेल्प भी करेंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो CSR को लेकर है। पूछा गया CSR को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। तो CSR के लिए मिनिमम नेटवर्थ किसी कंपनी की होनी चाहिए 1000 करोड़ हो सकता है, मिनिमम नेट प्रॉफिट होना चाहिए 10 करोड़, और इसमें जो पैसा स्पेंड किया जाता है वो एवरेज प्रॉफिट का 3% किया जाता है। सोचिए इसके बारे में क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स जो है उन्होंने क्लैरिफाई किया है कि एक्सेस CSR मतलब कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो एक्सेस एक्सपेंडिचर है prior to financial year 21 that can not be set off against future CSR expenditure. मतलब अगर आपने पहले से ही, अगर आपको एक्स मान लीजिए आपको 100 रुपए खर्च करने थे, अगर आपने वहां पे 150 रुपए पहले खर्च कर दिए तो ये मत सोचिए कि ये 50 रुपए जो आपने एक्स्ट्रा खर्च किए ये फ्यूचर के अंदर सेट ऑफ हो जाएगा। फ्यूचर के अंदर आपको अलग से पैसा खर्च करना पड़ेगा जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आता है, ठीक है। मान लीजिए कि there are companies जिसको कि हर साल 100 रुपए खर्च करना था, किसके लिए, CSR के लिए, लेकिन उसने 150 रुपए खर्च कर दिया। अब ये कंपनी कहती है हमने ज्यादा खर्च कर दिया, इसे अगले साल के लिए सेट ऑफ कर लो, एडजस्ट कर लो। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि CSR expenditure prior to FY21 जो है that can not be set off against future CSR expenditure requirements and that corporate donation to government schemes can not be counted as CSR। अगर सरकार को कोई डोनेशन दिया गया तो उसको भी हम CSR नहीं मानेंगे। प्रोबेबली सरकार ने ये जो रूल के अंदर चेंज किया वो इसी वजह से किया है क्योंकि कोरोना की वजह से वैसे भी फाइनेंशियल कंडीशन हमारी अच्छी नहीं है, काफी ज्यादा पैसा जो है हमारा हेल्थ सेक्टर के अंदर भी खर्च हो गया है, तो इसी वजह से सरकार चाह रही है कि ज्यादा से ज्यादा CSR का पैसा मिले ज्यादा से ज्यादा डोनेशन मिले और यहाँ पर उसको सही एरियाज में खर्च भी किया जा सके। लेकिन यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं, मिनिमम नेटवर्थ जो है वो 500 करोड़ की रिक्वायरमेंट होती है, मिनिमम प्रॉफिट की 5 करोड़ की रिक्वायरमेंट होती है और 2% यहाँ पर एवरेज एक्सपेंडिचर एवरेज प्रॉफिट का करना होता है। तो इसमें से तो कोई भी स्टेटमेंट ठीक नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. ठीक है, चलिए, सो यहाँ पर ध्यान रखिएगा इसके बारे में। जो 10 क्वेश्चंस हैं वो मैंने आपको करा दिए हैं। Please do like and share the video, because when you like the video ये और बहुत सारे लोगों तक पहुंचता है और जब ये बहुत सारे लोगों तक पहुंचता है तो हमारी जो टीम है उनको भी मोटिवेशन मिलता है कि ये चीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर रही है। सो if you want कि ये वीडियो आपको आगे तक मिलते रहे, प्लीज do like it और कमेंट भी करके बताइएगा whatever new you want in this video. जो भी नई चीज़ आप इन वीडियोस के अंदर देखना चाहते हैं वो भी इसके बारे में जरूर बताइएगा, because काफ़ी सारी चीज़ें वीडियोस में वही हैं जो आप लोगों ने ही सजेस्ट करी हैं, जो स्टूडेंट्स ने ही सजेस्ट करी है और उसको हम लेकर आए हैं। अभी हम यहाँ पर जल्दी से एक बार जो एक्टिव हमारी रिवीजन है वो कर लेते हैं और एक्टिव रिवीजन के अंदर आपको 2 मिनट अपने इन्वेस्ट करने हैं, लेकिन ये जो 2 मिनट की इन्वेस्टमेंट है ये आपको काफ़ी हेल्प करेगी। जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं, एक्टिव रिवीजन का मतलब है कि जैसे ही क्वेश्चन आपके सामने आते हैं पुराने, वो आपको यहाँ पर जितनी भी चीज़ें याद है उनको लेकर वो जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा और जो क्वेश्चन मैं पूछता हूँ उसका भी आंसर लिखिएगा। जल्दी से मुझे दूसरी कमेटी का नाम बताएं जो कि हाइड्रो पावर से रिलेट कर रही थी। यहाँ पर एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने कुछ प्रोजेक्ट्स जो उनको अप्रूव किया और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट से भी इसको लेकर बात करी है। बीपी दास कमेटी जो थी वो भी हाइड्रो पावर को लेकर बनाई गई थी। रिवीजन में इनएक्टिव नहीं रहना है क्योंकि अब 10 क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। जितना ज्यादा आप एक्टिव रहेंगे उतना बेहतर आपकी परफॉर्मेंस एग्जाम में होगी, क्योंकि जो यहाँ पे स्टूडेंट जितना ज्यादा रिकॉल कर पाता है, देखिए मैंने आपको पहले भी बताया, फिर से बता देता हूं, अगर ए ने सिर्फ 10 किताबें पढ़ी हैं और बी ने 100 किताबें पढ़ी हैं और ए ने इन 10 किताबों को 10 बार रिवाइज किया है, ठीक है, बी ने क्योंकि यहाँ पे 10 किताबें 10 बार रिवाइज करना मतलब एक तरीके से 100 टाइम्स पढ़ लिया, लेकिन इसको क्योंकि इसने 100 किताबें पढ़ी 100 टाइम्स, ठीक है, इसको यहाँ पर रिवाइज करने का मौका नहीं मिला, मतलब हर एक बुक इसने एक ही बार पढ़ी है, तो चांसेस are likely कि ए जो है इसको ज्यादा चीजें याद रहेंगी एग्जाम में और एग्जाम क्रैक करने के चांसेस इसके बढ़ जाएंगे। तभी कहते हैं कि यूपीएससी के अंदर ज्यादा बहुत ज्यादा पढ़ना जरूरी नहीं है, लेकिन जितनी चीजें आप पढ़ते हैं उसको बिल्कुल अपने जहन में बिठा के पढ़ें ताकि आप उस चीज को एग्जाम में यूज भी कर पाए। नहीं तो क्या होगा, नहीं तो क्वेश्चन जैसे ही आपके सामने आएंगे आपको लगेगा कि ये क्वेश्चन मैंने कहीं पढ़ा तो है लेकिन अभी मुझे इसका आंसर याद नहीं आ रहा है। I hope and I am pretty sure इस तरीके की जो फीलिंग है वो आपको जरूर होती होगी जब भी आप क्वेश्चंस मॉक टेस्ट के अंदर देखते होंगे कि इसके बारे में मैंने पढ़ा तो है लेकिन मैं आंसर नहीं कर पा रहा हूँ, और वो इसी वजह से होता है because revision अच्छे से नहीं होती है। जल्दी से बताएं राइट टू प्राइवेसी के अंदर क्या क्या चीजें हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने अपहेल्ड किया था राइट टू प्राइवेसी के लिए कि right to be left alone and right to be forgotten दोनों ही इसके अंदर आता है। फिर हमारा डिस्कशन हुआ था इससे आगे बढ़ते हुए Hari Singh Nalwa जी के बारे में। Hari Singh Nalwa जी किसके कमांडर थे जल्दी से बताएं। गवर्नर रह चुके हैं कश्मीर के और यहाँ पर काफी बैटल ऑफ पेशावर के अंदर भी पार्टिसिपेट किया तो जीते भी थे।
महाराजा रंजीत सिंह के कमांडर रह चुके हैं। फिर हमारा डिस्कशन हुआ था प्रधानमंत्री जनधन योजना को लेकर। जल्दी से बताएं स्कीम किसके लिए लाई गई है, क्या ये फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए लेकर आई गई है, यस और नो, आंसर करिएगा। यहाँ पे 2 साल तक अगर अकाउंट में ट्रांजैक्शन नहीं होती है तो वो इनऑपरेटिव हो जाता है। मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो भी यहाँ पर इसको लेकर लॉन्च करी गई है, यस फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए इसे लेकर आया गया। Operation Devi Shakti जल्दी से बताएं किस चीज से रिलेट करता है। सो इंडियन एयरफोर्स का जो जहाज था वो लेकर आया है इंडियन सिटीजन्स को और नेपाली सिटीजन्स को अफगानिस्तान से बचाकर, ठीक है। चलिए इसके बाद डिस्कशन हमारा हुआ था जो आपका कृष्णा 50 कोड है, इसको प्लीज यूज कर लीजिएगा, आज ही अवेलेबल रहेगा और सिर्फ 100 सब्सक्राइबर्स के लिए ही ये अवेलेबल रहने वाला है फॉर वेरियस सीरीज, ठीक है। चलिए ये 4 सीरीज के लिए अवेलेबल रहेगा। चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए, which of the following is the correct format of BH series. तो यहाँ पे भारत सीरीज के बारे में हमने देखा था, जल्दी से मुझे बताएं कौन सा फॉर्मेट ठीक था इसके अंदर से। So this is the format जो आपके सामने यहाँ पर मैं लेके आया हूँ। नेक्स्ट टॉपिक में Qsim किसके द्वारा लॉन्च किया गया, जल्दी से बताएं। क्वांटम कंप्यूटिंग के जो फ्रंटियर्स रिसर्च एरिया को बढ़ाने के लिए इसे लेकर आया गया मीटी के द्वारा, ये भी ध्यान रखिएगा। Then हमारा डिस्कशन हुआ मिशन कर्मयोगी को लेकर, ये किसको लेकर है ये बताएं ताकि सिविल सर्वेंट जो है वो बेहतर सर्विसेज दे सके लोगों को, ठीक है। इसके लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है उसको लॉन्च किया गया है। फिर बताएं कौन कौन सी कंट्रीज G20 में, क्या टर्की G20 का मेंबर है, यस और नो। क्या सऊदी अरेबिया है, यस और नो। क्या यूनाइटेड स्टेट्स है, यस और नो। क्या इटली है, यस और नो में आंसर करिएगा मुझे। और लास्ट में हमारा जो डिस्कशन है वो CSR को लेकर हुआ था, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर। तो जल्दी से बताएं कितनी नेटवर्थ होनी चाहिए, कितने प्रॉफिट्स होने चाहिए और कितना यहाँ पर एवरेज प्रॉफिट जो है उसका परसेंटेज CSR के लिए एलोकेट किया जाता है। सरकार कह रही है कि पुराने टाइम फाइनेंशियल ईयर 21 से पहले किया गया जो एक्स्ट्रा CSR है उसको आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए चलते हैं यहां से आगे बढ़ते हुए, जो सैटरडे संडे है इसको मैराथन जो है वो तो आपके हो ही चुके हैं और वो भी मिलेंगे आपको, लेकिन मॉक टेस्ट की जो सीरीज है वो भी आपकी शुरू करी गई है। तो सैटरडे संडे मैं चाहता हूं कि जब तक एग्जाम नहीं होता है, 2 मॉक टेस्ट मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, आप चाहें तो यूट्यूब चैनल पर सर्च भी कर सकते हैं उसे। नेक्स्ट वीक आपको थर्ड और फोर्थ मॉक टेस्ट जो है वो भी मिल जाएगा। तो एवरी वीकेंड आपको 2-2 मॉक टेस्ट जो है वो मिलेंगे, आप उन दोनों मॉक टेस्ट को करें। मैं उसमें कट ऑफ भी देता हूँ, कट ऑफ को भी देखें और कट ऑफ को क्रॉस करने की कोशिश भी करें और अपनी गलतियों से सीखने भी कोशिश करें। तो क्योंकि उसमें करंट अफेयर्स जो है वो तो डालता ही डालता हूं मैं, साथ ही साथ polity, geography, history, economy, ecology, इन सब के जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी रखे जाते हैं, ठीक है। चलिए जल्दी से मुझे बताइएगा National Payment Corporation of India जो है इसके बारे में मुझे, वैसे मैंने आपको 4-5 फैक्ट्स बताए हुए हैं कि ये कौन से एक्ट के अंदर आता है, किसके द्वारा बनाया गया। कोई भी एक फैक्ट अगर आपको National Payment Corporation of India के बारे में पता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। देखिए कमेंट सेक्शन में मुझे पता है कि अगर 2000 स्टूडेंट्स वॉच करते हैं वीडियो को तो उसमें से 100 जो है वो आपके कमेंट करते हैं, मे बी 200 कर लेंगे, ठीक है। बट ये चीज ध्यान रखिएगा, देखिए 2000 के पीछे सिर्फ 200 कर रहे हैं, मतलब 10%। और वहां पे पता चलता है कि लेवल ऑफ सीरियसनेस कितना है। तभी मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, क्योंकि पुरानी चीजों को रिकॉल करना जरूरी है, तो ये जो आपका 30 सेकेंड्स का एफर्ट होता है उसको वेस्ट मत जाने दीजिए, क्योंकि अगर 100 स्टूडेंट्स यहाँ पर कर रहे हैं कमेंट, जो क्वेश्चन पूछा गया हो सकता है उनको पता हो सकता है उन्होंने गूगल पे सर्च किया, that is fine, वो चीज अलाउड है, लेकिन आप कमेंट करना काफी जरूरी है ताकि वो चीज आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी में रजिस्टर हो सके। तो प्लीज कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि ये जो 5 से 10% बच्चे ही कमेंट कर रहे हैं, मैं ये चाहता हूँ कि ये ज्यादा हो। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो कम से कम 50% स्टूडेंट्स तो यहाँ पे कॉमेंट करें ताकि वो चीज आपको एग्जाम में हेल्प करे। चलिए, यहाँ पर जो आपके मार्क्स है वो भी मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइएगा, बिना शर्माए। अगर आपने जीरो भी स्कोर किया तो भी it is all right, क्योंकि शुरुआत ऐसे ही होती है और धीरे धीरे फिर हम अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करते हुए ऊपर जाते हैं। ठीक है, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा और वहां पर इस लेक्चर की जो पीडीएफ है वो भी आपको मिल जाएगी। Once again a request from my side, please do like and share the video, because आपके स्मॉल एफर्ट से टीम जो है हमारी वो काफी ज्यादा मोटिवेट होती है। Thank you once again for watching, have a nice day, take care, good bye.